Hello everyone, welcome to Tej civil services. Tej civil services में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम प्रभात है और आज मैं आप लोगों के लिए पिछले तीन दिनों के करंट अफेयर्स यानी कि सात, आठ और नौ मई के करंट अफेयर्स लेकर के आया हूँ। तो ज़्यादा विलम्ब न करते हुए आइए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन दबा लें जिससे आपको आगे की सभी हमारे वीडियोज़ की जानकारी मिलती रहे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, आई फॉर इंडिया कंसर्ट के लिए किस कंपनी ने बॉलीवुड के साथ सहयोग किया है? तो आई फॉर इंडिया कैंपेन चला रहे हैं बॉलीवुड, और बॉलीवुड के साथ किसने सहयोग किया है? तो फेसबुक ने किया है। फेसबुक के संस्थापक मार्क मार्क जुकरबर्ग हैं और फेसबुक ने अभी कुछ दिन पहले ही रिलायंस जियो में 9.9 परसेंट की कुछ हिस्सेदारी खरीदी थी रिलायंस जियो में। और फेसबुक का एक और प्रोग्राम चल रहा है भारत में, वी थिंक डिजिटल के नाम से, और वो भी आप याद रखेंगे। और एक और प्रोग्राम चल रहा है, कई सारे प्रोग्राम चलते हैं फेसबुक के भारत में, गोल इनिशिएटिव भी चल रहा है। तो गोल इनिशिएटिव के तहत हमारे जो ट्राइबल वुमेन हैं उनको शिक्षित किया जाएगा। तो ये सब आप याद रखिएगा फेसबुक के बारे में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 2020 के लिए UNESCO Guillermo Cano world press freedom prize के विजेता कौन बने? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप ज़रूर लिखें अपने नोट्स में। Guillermo Cano world press freedom ये उत्कृष्ट पत्रकार पत्रकारिता के लिए पुरस्कार दिया जाता है, गिलर्मो कैनो यूनेस्को द्वारा द्वारा दिया जाता है। तो इसे ये किसे मिला है? ये जिनेथ बेदोया लीमा को, जिनेथ बेदोया लीमा को मिला है। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क में है। और यूनेस्को यूनेस्को के वर्तमान अध्यक्ष आंद्रे एजूले हैं जो कि फ्रांस के हैं। और जिनेथ बेदोया लीमा कहाँ की हैं? तो ये कोलंबिया की हैं और इन्हें इन्हें ये अवार्ड मिला है Guillermo Cano world press freedom, और कोलंबिया के हैं ये। कोलंबिया के बारे में आपको बता दूं मैं, कोलंबिया की राजधानी है बोगोटा और कोलंबिया की मुद्रा है, कोलंबिया की मुद्रा पीसो है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। विश्व अस्थमा दिवस ये कब मनाया जाता है? ये कोई फिक्स नहीं होता है इसकी डेट, ये मई के पहले ट्यूसडे को मनाया जाता है। तो इस बार मई का पहला ट्यूसडे पड़ा था पाँच मई को, तो इस बार ये पाँच पाँच मई को मनाया गया। अस्थमा पर जागरूकता के लिए ये दिवस मनाया जाता है, विश्व अस्थमा दिवस पाँच मई, मई के पहले ट्यूसडे को। तो इसका थीम इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका थीम इस बार क्या था? Enough asthma deaths, enough asthma deaths इसका इस बार थीम था। तो ये आप याद रखेंगे, अस्थमा से मृत्यु हो होती हैं जो वो बहुत हुई, इसका मतलब ये हुआ। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय नौसेना ने विदेशों में फंसे भारतीयों को लाने के लिए ऑपरेशन लॉन्च किया है, उसका नाम क्या है? तो ये ऑपरेशन समुद्र सेतु है।
जो हमारे विदेशों में नागरिक फंसे हुए हैं उनको वापस लाने के लिए ये भारतीय नौसेना ने हमारा ये ऑपरेशन चला रही है। और इसमें हमारे दो जहाज़ों को भेजा गया है मालदीव, I N S Jalashwa और I N S मगर को, दो जहाज़ हैं ये, इन्हीं को भेजा गया है लाने के लिए जो नागरिक फंसे हैं हमारे विदेशों में। और इसके अलावा इंडियन navy ने एक और प्रोग्राम ऑपरेशन चलाया था, ऑपरेशन वनीला, जो कि मेडागास्कर में एक बार तूफान आया था को अभी कुछ दिन पहले, डाइने, तो उसमें जो नागरिक फंस गए थे उसको उनको बचाने के लिए चलाया गया था ऑपरेशन वनीला इंडियन navy के द्वारा। तो ये भी आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Honda Honda motorcycle and scooter India H M S I जिसे बोलते हैं, कि नए अध्यक्ष और कौन सी ओ कौन है? तो होंडा जापान कंपनी है और इसके अध्यक्ष बने हैं होंडा मोटरसाइकिल के अत्सुशी ओगाटा, अत्सुशी ओगाटा बने हैं। या नाम आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये भी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस मंत्रालय ने जेम गवर्नमेंट ई मार्केट बोलते हैं इसे, पोर्टल पर द सरस कलेक्शन लॉन्च किया है? सरस कलेक्शन किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय ने लॉन्च किया है। ग्रामीण विकास मंत्री हमारे नरेंद्र सिंह तोमर हैं, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी मुरैना है। और पंचायती राज दिवस कब होता है? तो चौबीस अप्रैल को होता है, तो ये आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंटरनेशनल मिडवाइफ्स डे कब होता है? तो ये मिडवाइफ्स आप जानते होंगे, प्रसव में हमारी महिलाओं को काफ़ी वो मदद करती हैं। तो इंटरनेशनल मिडवाइफ्स डे कब होता है? तो पाँच मई को होता है। इस बार इसका थीम क्या था? सेलिब्रेट, डेमोन्स्ट्रेट, मोबिलाइज, यूनाइट। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और बारह मई को नर्स दिवस भी आने वाला है, जिसमें हमारे फ्लोरेंस नाइटिंगेल की दो सौवीं जयंती है इस बार। और डब्ल्यू एच ओ ने इस वर्ष को डब्ल्यू एच ओ ने इस वर्ष को घोषित भी किया है, मिडवाइफ्स का साल घोषित किया है इस दो हज़ार बीस को, तो ये भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य ने WhatsApp number eight seven nine four five three four five zero one launch किया है, जहां सीधे भ्रष्टाचार की शिकायत होगी? अगर इस राज्य में कोई भ्रष्टाचार होता है तो आप इस नंबर पर शिकायत कर सकते हैं, जो कि व्हाट्सएप नंबर दिया है। तो ये त्रिपुरा सरकार ने ये सुविधा लॉन्च की है। त्रिपुरा जिसके मुख्यमंत्री विप्लव कुमार देव हैं, त्रिपुरा के गवर्नर रमेश बैस हैं। और त्रिपुरा में आपको कई सारे नेशनल पार्क मिलेंगे, जैसे clouded national park, clouded leopard national park है वहाँ पे। लेकिन क्लाउडेड लेपर्ड कहाँ का स्टेट एनिमल है? तो वो मेघालय का है, पर clouded leopard national park Tripura में है। तो ये आप याद रखिएगा, दोनों में अंतर है। और राजबरिया बिसौन राष्ट्रीय उद्यान ये भी त्रिपुरा में है। त्रिपुरा में आपको नीर महल भी मिलेगा। बिसौन एक प्रकार का जानवर होता है, उसी को बचाने के लिए वहाँ पे उस नेशनल पार्क बनाया गया था, राजबरी या बिसौन राष्ट्रीय उद्यान। तो ये सब आप याद रखिएगा त्रिपुरा के बारे में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो इसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस देश ने मोनोक्लोनल न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी विकसित की जो रो, जो रोगी के शरीर में वायरस पर हमला कर उसे बेअसर कर देगा? तो मोनोक्लोनल न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी विकसित की है, ये इजराइल ने की है। इससे क्या होगा कि कोरोना वायरस का खतरा काफ़ी कम हो जाएगा, क्योंकि वो एंटीबॉडी हमारे शरीर में आ जाएगा तो वो लड़ने की क्षमता बढ़ जाएगी उससे। तो इजराइल ने इसे विकसित किया है। इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हैं। इजराइल की राजधानी यरूशलेम है और इजराइल की मुद्रा आ, क्या है? इजराइल की मुद्रा, इजराइल में हिब्रू भाषा बोली जाती है और इजराइल की मुद्रा इजराइल अभी याद नहीं आ रहा मेरे को, मैं आपको बताऊंगा अभी कुछ देर में, याद आएगा तो। डायचे वेले के 2020 के फ्रीडम ऑफ स्पीच अवार्ड से किस भारतीय पत्रकार को सम्मानित किया गया? डायचे वेले, ये भी इम्पोर्टेंट अवार्ड है ये, फ्रीडम ऑफ स्पीच अवार्ड। हाँ, इजराइल की मुद्रा मेरे को याद आ गया, सेकेल है, तो ये भी आप याद रख लीजिएगा, मेरे को याद नहीं आ रहा था तो मैंने बताया। डायचे वेले के 2020 के फ्रीडम ऑफ स्पीच अवार्ड से किस भारतीय पत्रकार को सम्मानित किया गया? तो ये भी इंपॉर्टेंट अवार्ड है ये, डायचे वेले के द्वारा ये भी पत्रकारिता में दिया जाता है अवार्ड। तो ये भारतीय को मिला है इस बार, सिद्धार्थ वरदराजन को ये अवार्ड मिला है, तो ये भी आप नाम याद रखिएगा, सिद्धार्थ वरदराजन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केंद्र सरकार ने विदेशों में फंसे लगभग 14,800 भारतीय नागरिकों को घर लाने के लिए कौन सी निकासी अभ्यास शुरू किया? तो ये वंदे भारत मिशन लॉन्च किया गया है, जिससे हमारे नागरिक जो फंसे हुए हैं विदेशों में उन्हें लाने के लिए ये नाम दिया गया है वंदे भारत मिशन। और ऑपरेशन समुद्र समुद्र सेतु हमारी इंडियन, तो ये था कि वंदे भारत मिशन। और अगला क्वेश्चन देखते हैं इसी कड़ी में, रशिया के राष्ट्रपति पुतिन ने किसे द्वितीय विश्व युद्ध के स्मृति मेडल से सम्मानित किया? तो स्मृति मेडल से सम्मानित किया है रूस के प्रधान राष्ट्रपति पुतिन ने किम जोंग उन को। किम जोंग उन आप जानते होंगे, तानाशाह उत्तर कोरिया के, ठीक है। और रशिया के प्रधानमंत्री कौन है? तो मिखाइल मिशुस्टिन है, राष्ट्रपति पुतिन है, किम जोंग उन उत्तर कोरिया के हैं, तो ये भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दलित एझी लामलाई का निधन हो गया, ये एक प्रसिद्ध क्या थे? तो ये राजनेता थे दलित एझी लामलाई, और ये अटल बिहारी सरकार में मंत्री भी थे, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के मंत्री थे ये दलित एझिमलाई, इनका निधन हो गया, तो अटल सरकार में मंत्री थे, आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य ने आयुष कवच ऐप को लॉन्च किया है? तो आयुष कवच ऐप को उत्तर प्रदेश सरकार ने लॉन्च किया है, जिससे कि आप किसी डिपार्टमेंट में यदि कोई कर्मचारी जाता है तो उसे ये आयुष के द्वारा, कवच के ऐप के द्वारा काफ़ी सारी जानकारी मिलती रहे कोरोना वायरस के बारे में।
और ये ये यूपी ने लॉन्च किया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं और उत्तर प्रदेश की वो गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल हैं। और उत्तर प्रदेश में एक ही नेशनल पार्क है, दुधवा नेशनल पार्क, जो टाइगर रिजर्व भी है। ये दोनों है, दुधवा जो है टाइगर रिजर्व भी है और नेशनल पार्क भी है, तो ये भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा नैनो विज्ञान और प्रौद्योगिकी में युवा कैरियर पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है काफ़ी। युवा कैरियर पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये सौरभ लोढ़ा को दिया गया विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा, तो ये भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसने भारी संक्रमण वाले क्षेत्रों के व्यक्ति और रसायन मुक्त कीटाणु शोधन के लिए यूवी ब्लास्टर नाम से एक अल्ट्रावायलेट यूवी डिसइंफेक्शन टावर विकसित किया? तो ये यूवी ब्लास्टर नाम से एक अल्ट्रावायलेट यूवी डिसइंफेक्शन टावर विकसित किया है, जिससे कि कोरोना वायरस के, के यदि व्यक्ति से बचने के लिए वो डिसइंफेक्ट कर देगा व्यक्ति को, अगर आप इससे निकलेंगे यूवी ब्लास्टर से। तो ये डीआरडीओ ने विकसित किया है। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी हैं। तो अगला देखते हैं, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत का पहला राज्य जो अफ्रीकन स्वाइन फीवर से प्रभावित हुआ वह कौन राज्य है? तो ये असम प्रभावित हुआ है और ऐसा माना जाता है कि अफ्रीकन स्वाइन फीवर जो अफ्रीका से फैला है, तो इसका पहला प्रभाव असम में देखने को मिला है। असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल हैं और गवर्नर जगदीश मुखी हैं। असम में कई सारे आपको नेशनल पार्क भी मिल जाएंगे, जैसे राजीव गांधी या ओरांग, ओरांग नेशनल पार्क का नाम ही राजीव गांधी के नाम पे है। तो और एक मनास नेशनल पार्क है। मनास नेशनल पार्क मैं आपको बता दूं, ये बायो ये प्रोजेक्ट टाइगर के तहत है और टाइगर रिजर्व भी है, और ये एक वो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी है मनास नेशनल पार्क, तो ये भी आप याद रखिएगा। नामेरी नामेरी रिजर्व टाइगर रिजर्व भी है और काजीरंगा टाइगर रिजर्व भी है और डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क भी है यहाँ पे असम में, तो ये सब आप याद रखिएगा असम के बारे में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विशाखापट्टनम में एलजी पॉलीमर उद्योग से हाल ही में कौन सी गैस लीक हुई थी जिसमें 10 से अधिक लोगों की मौत हो गई और कई लोग अस्पताल में भर्ती हुए? तो ये विशाखापट्टनम में हादसा हुआ था। विशाखापट्टनम जो कि आंध्र प्रदेश में है, आंध्र प्रदेश की एग्जीक्यूटिव कैपिटल है विशाखापट्टनम, और ये एलजी पॉलीमर उद्योग से स्टायरीन नामक गैस का रिसाव हो गया था, जिससे कई सारे लोग, 10 लोग की मौत हो गई थी और कई सारे लोग अभी भी, अभी भी भर्ती हैं। तो ये स्टायरीन नाम की गैस थी और ये विशाखापट्टनम में हुआ था एक कांड। और एलजी पॉलीमर कंपनी कहाँ की है? तो ये साउथ कोरिया कंपनी है, ये भी मैं आपको बता दूं। और जब क्वेश्चन बनाएगा तो इस क्वेश्चन एक प्रकार से कुछ चेंज भी कर सकते हैं कि स्टायरीन गैस का अन्य नाम क्या होता है, तो उससे भी कभी क्वेश्चन बन सकता है ऑप्शन में। तो स्टायरीन गैस का एक अन्य नाम विनाइल बेंजीन भी होता है, ये भी आप याद रखिएगा। स्टायरीन गैस का अन्य नाम विनाइल, विनाइल बेंजीन भी होता है। तो यही ये गैस वहाँ पर लीक हुई थी, जिससे कि कई सारी समस्याएं क्रिएट हो गई वहाँ पे विशाखापट्टनम में। तो ये था हमारा सात, आठ, नौ मई 2020 का वीडियो। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट्स में लिख के बताएँ और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching Tej civil services. जय हिंद, जय भारत।